गरूर पुरान अगले जन्म में क्या बनेंगा? ये आठ बाते खुलेंगी हर रहसे का राज। गरूर पूरान शास्त्रों के अनुसार मनुष्य को अपने कर्मों के आधार पर ही मिलतियों के बाद स्वर्ग और नरक में जगह मिलती है। उसके कर्मी बताते हैं कि वो अगले जन्म में क्या बनेगा? गरूर पूरान धानर की व्यक्ति की मिलतियों के बाद पढ़ा जाता है। इसके अनुसार व्यक्ति को अच्छे वबुरे कर्मों के आधार पर इस वर्गोन रख में जगा मिलती है। साथ ही इस पुरान में ये भी जानकारी दी गई है कि मनुष्य के कर्मी उसके अगले जन्म का निर्धारन करते हैं। आएए जानते हैं कि कर्मों के आधार पर अगले जन में क्या बनेंगे। जैसा कर्म वैसा जन गरोर पुरान के अनुसार जो लोग महिलाओं का शोशन करते हैं वो अगले जन में भयानक रोग से पी रिथ होते हैं। इसके अलावा अप्राक्रितिक रूट से संबंध बनाने वाले लोग अगले जन में नपुन्जग बनते हैं। गरोर पुरान के मुताबिक जो व्यक्ति जीवन भर किसी कुछ शल्ट कपट और धोखा देता है। वो व्यक्ति अगले जन में उल्लू बनता है। वहीं किसी की जूठी गवाही देने बाला मनुश्य अगले जन में अंधा बनकर पैदा होता है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे जिससे की हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। जो व्यक्ति लूठ पाथ जानवरों का सताना और शिकार करके अपने परिवार का पालन पोशन करता है उसे अगले जन में किसी कसाई के हाथों मृत्यू प्राप्थ होती है। यानि वह जानवर का जन लेता है। गरूर पुरान में बताया गया है कि जो व्यक्ति अपने माता पिता और भाई बहन को प्रतारिप करता है उसे जन तो मिलता है लेकिन उसकी मृत्यू गर्भ में ही हो जाती है और बहुत हर्ती पर नहीं आता। गुरू का अपमान करने वाले व्यक्ति के लिए नरक का रास्ता खोला जाता है। गर्भ पात या गाय की हत्या करता है वो अगले जन्मे मूर्ख और पुबड़ा बनकर पैता होता है।